तो दोस्तों आ गया हूँ मैं CSR का अगला पार्ट लेकर, जिसमें कि आज हम content presentation settings में चलेंगे। तो आज इसके कुछ फीचर्स के बारे में जानेंगे, इसमें भी बहुत सारे फीचर है। तो आज तीन फीचर के बारे में मैं आपको बताऊंगा, उसके बाद अगली वीडियो में तीन फीचर्स और हम जानेंगे। तो आप बने रहें वीडियो में, क्योंकि इसमें भी बहुत ही इंपॉर्टेंट फीचर्स है। तो अगर अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिए, क्योंकि इसी तरह की यूनिक वीडियोज़ आपको इस चैनल पर मिलती रहेंगी। ठीक है, अभी तो CSR की सीरीज़ आ रही है, जो लोग पसंद नहीं कर रहे हैं वो लोग तो मुझे माफ़ ही करें, लेकिन आपके लिए इस चैनल पे और भी वीडियोज़ आएंगी, बस इस सीरीज़ में कंप्लीट कर लूँ। तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, साथ ही bell icon को ऑल पे सेलेक्ट भी कर देना, क्योंकि इससे आपको नोटिफिकेशन जो है वो मिल जाए आपको सबसे पहले और कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो। <clears throat> मैं उम्मीद करता हूँ कि आप इस वीडियो से कुछ ना कुछ ज़रूर सीखेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो अब मैं चलता हूँ प्रोग्राम सेटिंग्स में।
Menu. Advanced set. Program settings. Jishuo.
ठीक है, एक्शन सेटिंग्स हमने पूरी देख ली हैं, तो अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो आप सब कुछ देख लीजिएगा पूरा एकदम CSR की सीरीज़ आप एक बार पूरी चेक ज़रूर करें अगर आपने कुछ भी नहीं देखा है।
Notification settings. Content presentation settings.
तो आज हम इसमें चलेंगे।
Content presentation settings.
तो इसमें सबसे पहला ऑप्शन है Hint setting का।
Hint settings.
तो इसमें हम देखते हैं क्या क्या ऑप्शंस हैं।
Hint settings.
तो इसमें हम आ गए।
Hint settings. Read usage hints. Checkbox on check read interaction hints based on the app you are interacting with.
ठीक है, ये तो वही है जो आपको पता है कि डबल क्लिक टू एक्टिवेटेड। अब देखिए मैंने इसे टिक किया तो ये बोल रहा है।
Check. Read, read usage hints. Checkbox check read interaction hints based on the app you are interacting with. Double click to activate it.
ठीक है, तो अगर आप चाहते हो कि ये डबल क्लिक टू एक्टिवेटेड बोले तो आप इसे टिक कर सकते हो।
Unchecked.
वैसे ये हमने इसके पहले पार्ट में भी जान लिया था। <clears throat> तो यहाँ पर भी आपको ये ऑप्शन मिलता है, ऑप्शंस सेम ही है।
Read the current note information. Checkbox on check read additional information about the currently focused note while in the note browsing mode.
ठीक है, अगर आप नोट ब्राउजिंग मोड में हैं तो करंटली जो फोकस नोड है उसके बारे में इंफॉर्मेशन पढ़े, लेकिन ये नोट ब्राउजिंग मोड अपने काम का नहीं है, जो कि मैं आपको पहले भी कुछ वीडियोस में कह चुका हूँ। तो ये ऑप्शन भी काम का नहीं है।
Caller info. Checkbox check speak caller number and name when called.
तो जब आपको किसी की कॉल आए तो ये कॉल जो आ रही है उसका नंबर और नाम रीड करे। तो अगर आप चाहते हो तो इसे टिक रखना, नहीं तो अनटिक कर सकते हो। वैसे तो ये बहुत ही यूज़फुल फीचर है, इसे आप टिक ही रखें तो अच्छा है।
Read the volume prompt. Checkbox check read the prompt when adjusting volume.
ठीक है, तो जब आप वॉल्यूम एडजस्ट करें तो ये ऐसा बोले media volume 90, accessibility volume 90, 80, 100, ringtone volume, तो इस तरह से एक एक सेकंड में ये बताए, जैसे मैं अभी देखिएगा
Media volume 90. 100.
तो ऐसे ये पढ़े। अगर आप इसे अनटिक कर देंगे तो देखिए कुछ भी नहीं होगा अब।
Unchecked.
तो मैं इसे टिक कर देता हूँ, मैंने वॉल्यूम कम ज़्यादा किया लेकिन कोई आवाज़ नहीं आई।
Checked.
तो ये ऑप्शन इसके लिए है।
Read the whole window content up on window change. Checkbox unchecked.
ठीक है, अगर आप इसे टिक करते हो तो अगर आप कोई विंडो ओपन करते हो उसमें लास्ट में कुछ ऑप्शन है जैसे कि कैंसिल, मोर, इंस्टॉल, तो ये सब आपको वो अनाउंस करके बताए।
Checked.
तो देखिए जैसे मैं मेन्यू खोलता हूँ इसका, तो अगर आप ये चाहते हो कि ये ऐसे फालतू की डिस्टर्बेंस करे तो आप इसे टिक कर सकते हो, नहीं तो आप इसे अनटिक ही रखें।
Menu edit cancel more. More but cancel. Hint settings. Check. Read the whole window content up. Checked.
तो मैंने इसे अनटिक कर दिया।
Unchecked.
उसके बाद तो ये कुछ चाइना में लिखा हुआ है, ये तो काम का नहीं है।
Checkbox unchecked.
ठीक है, जो चाइना में लिखा हुआ वो तो हमें समझ में आएगा नहीं, तो ये कोई काम का नहीं, तो मैं बैक करता हूँ।
Hint settings. Content press. List settings.
अब मैं लिस्ट सेटिंग में चलता हूँ।
List setting. List settings. Read the list range. Checkbox unchecked. Read the information about the display range of the list when scrolling.
तो लिस्ट रेंज अगर आप चाहते हो कि ये रीड करे showing items one two two of two, तो इसे टिक कर देना, नहीं तो आप इसे अनटिक रख सकते हो।
Read focused items index. Checkbox unchecked. Read.
तो अगर आप इसे टिक करोगे तो अब देखो जैसे
Checked. 1. Read the list. 2. Read focus. Unchecked.
वन टू थ्री पड़ेगा, जहाँ पे भी आप होगे लिस्ट में, जो भी जिस नंबर का आइटम होगा उस नंबर पे आइटम को रीड करेगा। तो अगर आप चाहते हो कि ऐसे पढ़े तो आप इसे टिक कर सकते हो।
Read the display range of the currently scrolled list. Checkbox unchecked. Read the current list range when scrolling.
ठीक है, जब आप स्क्रॉल कर रहे हो तो स्क्रोलिंग रेंज पड़े, जैसे कि वन टू, अगर आप एट्टी पे हो तो वो बोले एट्टी, तो ऐसे ऐसे वो रीड करता जाए कि आप कितने नंबर पे हो स्क्रॉल करते करते। तो अगर आप चाहते हो कि ये पढ़े तो आप टिक कर सकते हो, नहीं तो अनटिक ही ठीक है।
Read the content as it's being scrolled. Checkbox checked.
ठीक है, जो कंटेंट है वो स्क्रॉल होते होते भी पढ़े तो टिक कर सकते हो, नहीं तो आप सिर्फ स्क्रॉल करोगे कुछ पढ़ेगा नहीं। अगर आप इसे टिक करते हो तो स्क्रॉलिंग कर रहे हो तो थोड़ा थोड़ा कंटेंट ये जो है पढ़ेगा, जैसे TalkBack में होता है।
List settings.
तो यही चार ऑप्शंस हैं, इनमें से जो आप टिक करना चाहो वो कर सकते हो। चारों मैंने आपको बता दिए।
Content. Label presentation settings.
तो अब ये लेबल वाला आ गया है मेन काम का,
Label presentation setting. Label presentation settings.
अब इस पे देखते हैं।
Read the currently focused control name. Checkbox check. Read the current elements type and name. If there's no name, the screen reader will try and guess it.
ठीक है, जो कंट्रोल्स होते हैं जैसे send button, cancel button, more options button, तो जो कंट्रोल्स होते हैं अगर उन पे कोई भी नेम नहीं है, ठीक है, जो अनलेबल कंट्रोल्स होते हैं उनको ये गैस करे और आपके लिए रीड करे। तो अगर आप चाहते हो तो इसे टिक करना और टिक ही रखना।
Read type of the page element checkbox checked if switched on. All elements types will be read. Otherwise, only the necessary information will be spoken.
ठीक है, अगर कोई एलिमेंट्स है वो आप चाहते हो कि ये रीड करे तो आप टिक कर सकते हो। ठीक है,
Try to guess the label of an unlabeled item. Checkbox check the ID of the currently focused item is being read when the item has no name.
तो मैं बैकग्राउंड नॉइज़ के लिए थोड़ा सा आपसे माफ़ी चाहूँगा। <clears throat> तो अगर आप इसे टिक करते हो तो आप इस पर पीछे जो बैकग्राउंड नॉइज़ है वहाँ पर ध्यान मत देना। ठीक है, अगर आप इसे टिक करते हो तो ये ऑप्शन आपको टिक करना अनिवार्य है। अगर आप इसे टिक नहीं करोगे तो बहुत सारे ऑप्शन ये बटन बटन करके पड़ेगा। तो स्टार्टिंग सिंपल से बता रहा हूँ, स्टार्टिंग के तीन ऑप्शन आपको टिक करने हैं और जो एक चौथा ऑप्शन है,
Read the index of an unlabeled control. Checkbox unchecked. Read the index Number of the focused item, even if the item has no label or ID.
इसको अनटिक रखना। Label presentation settings में स्टार्टिंग के तीन ऑप्शन को टिक करना, चौथे ऑप्शन को टिक मत करना, क्योंकि अगर करोगे तो बहुत प्रॉब्लम्स आएंगी, टेलीग्राम बिल्कुल भी नहीं चल पाएगा आपका। तो ये एक एग्जांपल था, और भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ सकती है। तो मैं बैक करता हूँ।
Content presentation set. Dynamic content settings.
<clears throat> तो आज इसके बारे में भी चलो जान ही लेते हैं, चार ऑप्शंस के बारे में आज हम जान लेते हैं। वीडियो ज़्यादा लंबी तो नहीं हुई मुझे लगता है, ठीक है।
Dynamic content settings.
लोग बोलते हैं कि आप छोटी छोटी वीडियो मत बनाओ, तो मैं इसी में बताता हूँ। चलिए ये चौथे ऑप्शन में आ गया हम।
Dynamic content settings. Automatic reading of progress bars. Checkbox on checked. Automatically read progress bar changes when focusing them.
ठीक है, अगर आप कोई कहीं पर हो, मान लो कोई कुछ डाउनलोड हो रहा है, तो जो प्रोग्रेस बार है वो ऑटोमेटिकली रीड करे तो इसे टिक कर सकते हो, नहीं तो प्रोग्रेस बार वो ऑटोमेटिकली रीड नहीं करेगा, आपको खुद ही चेक करनी पड़ेगी। <clears throat> क्या हो रहा है यार।
Report dynamic content changes. Checkbox checked. Automatically read the focused item.
ठीक है, मान लो आप व्हाट्सएप में हो, मेरी चैट में हो और मेरे उस पर अपने कर्सर रखा है Paras, तो अगर मैं ऑनलाइन आता हूँ तो ये बोलेगा ऑनलाइन, वहीं पे रहते रहते खुद खुद ही बोलेगा। अगर मैं टाइपिंग कर रहा हूँ बोलेगा टाइपिंग। तो अगर आप इसे अनटिक कर दोगे आपको खुद ही देखना पड़ेगा, ये नहीं बोलेगा।
Automatically read contents of the current window. Checkbox unchecked. Automatically read changes in the current window.
ठीक है, आप मान लो मेरी चैट में हो और मेरा जो है आपको मतलब कोई मतलब आप कहीं पे भी हो मेरी चैट में, ज़रूरी नहीं है वहीं पे रुकना है आपको। आप मेरा मैसेज सुन रहे हो और मैं टाइपिंग कर रहा हूँ, वॉइस मैसेज कर रहा हूँ, वो बोलता ही रहेगा, मतलब जो भी विंडो में विंडो में चेंज होते रहेंगे वो खुद खुद बोलता रहेगा, तो बहुत ही ज़्यादा डिस्टर्ब करता है। तो इसे तो आप अनटिक ही रखिएगा।
Dynamic content settings.
तो ये तीन ऑप्शन है। अब इस वीडियो में हम इतना ही जानेंगे।
Content presentation setting. GGO.
अब हम आते हैं होम स्क्रीन पर।
Apps.
तो ये चार फीचर्स के बारे में मैंने आपको बताया कंटेंट प्रेजेंटेशन सेटिंग में। अगली एक और वीडियो इस पर आएगी, उसके बाद हम चलेंगे नोटिफिकेशन सेटिंग में, उसके बाद चलेंगे एडवांस सेटिंग में, उसके बाद हम इसकी जो है टाइपिंग में एडिटिंग किस तरह से करें और कुछ प्लूजन्स, एक्सटेंशंस, ये सब हम जानने वाले हैं। तो बहुत ही कमाल की वीडियोस आने वाली है, आप बने रहें सीरीज़ के साथ। वीडियो ये अच्छी लगी तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, साथ ही बेल आइकन कॉल पे सेट करना ताकि मैं जो भी नई वीडियो अपलोड करूं उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले आपके फ़ोन पर मिल जाए और कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो। तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं इसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।